स्वागत है दोस्तों आप लोगों का मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज मेरे पास गाड़ी है hero hf deluxe, ये 2024 का मॉडल है। ये जो सामने आप कलर देख रहे हैं ये है रेड और ब्लैक कलर। इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस अड़सठ हज़ार रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड ये गाड़ी आपको अस्सी हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, आप शोरूम में जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं इस गाड़ी के फ्रंट लुक की। इस गाड़ी के फ्रंट में सबसे पहले हीरो का लोगो मिल जाता है, हेलोजन बल्ब में हेडलाइट मिल जाती है, हेलोजन बल्ब में ही इंडिकेटर मिल जाते हैं चारों। इसके नीचे आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो बॉडी कलर में यहाँ पर मडगार्ड देखने के लिए मिल जाएगा। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, रिफ्लेक्टर मिल जाता है। बात करें इस गाड़ी के फ्रंट टायर साइज की तो अस्सी बाईस सौ अठारह इंच का यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर देखने के लिए मिल जाएगा। सिल्वर कलर में अलॉयज देखने के लिए मिल जाते हैं। फ्रंट में 130 एमएम का ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस गाड़ी के मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको एनालॉग मीटर मिलने वाला है दोनों तरफ। सबसे पहले यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है, टोटल किलोमीटर मिल जाता है, स्टैंड कट ऑफ का फीचर बताएगा यहाँ पर। दूसरी तरफ फ्यूल का सिग्नल बताएगा, यहाँ पर न्यूट्रल का सिग्नल बताएगा, इंजन वार्निंग लाइट बताएगा, हाई बीम की लाइट बताएगा। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती हैं इस मीटर कंसोल में। बात कर लेते हैं हैंडल बार की, तो लेफ्ट साइड हैंडल बार में सबसे पहले यहाँ पर हाई बीम लो बीम का स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है, सबसे नीचे हॉर्न का स्विच मिल जाता है। राइट साइड हैंडल बार में सिर्फ पावर स्टार्ट का बटन मिलता है, इंजन किल स्विच नहीं दिया गया है। इसके बाद बात कर लेते हैं फ्यूल टैंक की, तो साढ़े नौ लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है, ई ट्वेंटी फ्यूल सपोर्ट करता है, सेवेंटी प्लस की mileage मिल जाती है। एक बार टैंक फुल कराने के बाद ये गाड़ी आपको 700 किलोमीटर के आसपास ले जा सकती है। बात करें इस गाड़ी के सीट की, तो सिंगल सीट मिल जाती है। इसकी कुशनिंग ठीक ठाक है, दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। पिलियन की सेफ्टी के लिए ग्रैब रेल दिया गया है।
हेलोजन बल्ब में टेल लाइट मिल जाती है, इंडिकेटर भी हेलोजन बल्ब में ही देखने के लिए मिल जाते हैं। नीचे आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं यहाँ पर।
पावर स्टार्ट के साथ साथ किक का भी ऑप्शन दिया गया है। रियर ब्रेक्स पैडल मिल जाता है, फ्रंट का फुटरेस्ट मिल जाता है। बात करें इस गाड़ी के इंजन की, तो इस गाड़ी में सत्तानवे सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 8.2 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 8.5 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। बड़ा सा एग्जॉस्ट पाइप देखने के लिए मिल जाता है, पैसेंजर फुटरेस्ट मिल जाएगा, रियर में हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाता है। इसके बाद बात कर लेते हैं इस गाड़ी के रियर टायर साइज की, तो यहाँ पर भी अस्सी बाई सौ अट्ठारह इंच का ट्यूबलेस टायर देखने के लिए मिल जाता है। सेम कलर में अलॉयज मिल जाते हैं। रियर में आपको 130 एमएम का ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाएगा। सेफ्टी के लिए सारी गार्ड दिया गया है, हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाता है, चैन कवर देखने के लिए मिल जाएगा, पैसेंजर फुटरेस्ट मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको दो स्टैंड मिल जाते हैं, सिंगल स्टैंड यहाँ पर है और जो डबल स्टैंड है वो वहाँ पर है। तो सिंगल स्टैंड में आपका स्टैंड कट ऑफ फीचर दिया गया है, जब तक स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होने वाली है। फ्रंट का फुटरेस्ट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है ये गाड़ी। बात करें इस गाड़ी के डायमेंशन की तो 720 mm की विड्थ मिल जाती है, उन्नीस सौ पैंसठ mm की लेंथ मिल जाती है, 805 mm की सीट हाइट मिल जाती है, एक सौ पैंसठ mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, 112 केजी का कर्वेट देखने के लिए मिल जाएगा। टॉप स्पीड की बात करें तो 90 टच कर सकती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।